आज हम सोया दम बिर्यानी बनाएंगे, बिर्यानी बनाने के लिए सोया बिन को मेरिनेट करेंगे पहले, इसको हमने 15 मिट पहले भिगो के धुल के निचोड लिया है, अब एक बरतन में दही डालेंगे, इसमें कुछ मसाले डालेंगे, धनिया पौडर, भूना जीरा पौडर, अल्दी पौडर, मिर्च, लाल मिर्च पौडर, गिर्यानी मसाला, थोड़ा सा तेल, दो चम्मच, अब इसमें सोया भी डाल देंगे, इसको अच्छा से मिला के 15 मिनिट के लिए ढटके रख देंगे, बिर्यानी बनाने के लिए भोगोना चड़ा दिया, इसमें डालेंगे एक बड़ा चम्मच देसी घी, आप पूरा घी महीं बना सकते हैं, या इसमें खोड़ा सा रिफेंड आल में मिला सकते हैं, तेल घी मिला के दोनों मिला के बनाएंगे, एक बड़ा चम्मच, तीन प्याज जिसको हमने छोड़ चोड़ डाइस में काट लिया है प्याज हो गया है अब इसमें डालेंगे थोड़ा सा कास्वीरी मिर्च थोड़ी सी हल्दी अब यह जो हमने सोया बीन मेरिनेट करके रखा था यह डाल देंगे अब इसको अच्छे से भूनना है हमको अब देंगे लसून अद्रक का पेष्ट भरके बड़ा चम्मच एक अब इसको ढख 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 के धीमे आज पर अच्छे से भूनेंगे तब तक मसाला पकता है तब हम चावल पका लेते हैं चावल में कुछ खड़े गरम मसाला हो तेश पता डाल देंगे नमक तोड़ा सा तेल जब अच्छे से मसाला और पानी पक जाएगा खौल जाएगा तब इसमें चावल डालेंगे तक तक ढख दे रहे हैं कि पानी और मसाला अच्छा पक गया है यह देखिए 80 परशन चावल हमारा पक गया है चावल हम बंद कर देंगे नमक पारदन उसार मसाला हो गया है अब इसमें डालेंगे दन्यक पत्ती एक बार इसको अच्छे से मिला लेंगे इसमें डालेंगे चावल जो हमने पकार रखा है आच इदम घिमा रखे हैं अब इसमें फैला के ऐसे चावल डालेंगे एक जगह नहीं डालना है चारो तरफ त्य इस तरह से फैलाते हो चावल डालना है तो ज़िए दानीयग पत्ती फुर्ड़ा पुदिना पत्ति फ्लेवर अच्छा आथा इसमें थोड़ा से बिर्यानी मसाला थोड़ा सा थोड़ा सा फूट कलर अब इसमें प्याज की एक लेयर कर देंगे थोड़ा सा ऐसे हाँ से क्रस्ट करते हुए गुदिने की पत्ती ऊपर से फिर से डाल देंगे अब इसमें धक्कन लगा के दम देंगे इसको दम देने के लिए पर एक भारी चीज रखेंगे अब कोई भी चीज भार ही रख सकते हैं और तवय पे इसको हम रखे हैं मोटे तवय पे 20-25 मिनट के लिए इसको हमें दम देना है बिर्यानी हमारी तयार हो गई है खोले के देख लेते हैं पूले के दो अखे हैं